जै हिन जै भारत साथियों साथियों आज हर्याना का दूसरा मेरा दो दिवस्य दौरा शुड़ हो गया है अभी सुभा के लगबग 6 बच कर 30 मिनट हो रहे हैं और सुभा 6 बजे से मैं घर से निकला हुआ हूँ थोड़ा हम इंतजार करें दिली से बाहर निकल जाए हम लगब चार लोकेशन पर ही जा पाया था दो दिन में तो हमारी 10 लोगसभा है हर्याना में तो हर्याना टीप का कहना था कि सर दसों लोगसभा में आपको जाना चाहिए तो आज हम तीन लोगसभा कवर करने वाले हैं सबसे पहले सुभा 10 बजे हम भीवानी महेंदरगर्ण जो उसके बाद एक बजे हम लोग गुरुगावा गुरुग्राम लोकसभा में मुलाकाद करेंगे बस्टेंट पर और उसके बाद शाम को साड़े चार बजे फरीदबाद बस्टेंट पर मुलाकाद की जाएगे कल भी हर्याना का दोरा रहेगा कल सुभा दस बजे मैं कुर्शेत्र लोगसभा बस्टेंड पर मुलाकात करूँगा एक बजे करनाल बस्टेंड पर लोगों से मुलाकात करूँगा और शाम को साड़े चार बजे हम लोग सोनीपत लोगसमा में लोगों से मुलाकात करेंगे तो ये दो दिवसी दोरे में लगबख 6 डेश्टिनेशन रहेगा जो लोग भी हर्याना या इन लोगसमाओं के आसपास रहते हैं वो आकर के मुलाकात कर सकते हैं जो लोगों ने करजा मुक्ति अभिहान में लिडी फॉर्म भर दिया है उन लोगों को भी वो लोग भी आएंगे तो उनका रिजिट्रेशन नमबर दे दिया जाएगा हमारी टीम आपका फाइल नमबर दे देगी जो वीतबंतराले में आपके फाइल भीजी गई है जो लोगों ने अभी प्रेसेशन नहीं कराया वो लोग भी आ सकते हैं मुझसे मिलना चाहें बात करना चाहें अपने डाउट किलर करना चाहें वो भी कर सकते हैं हमारे साथ जो टीम के साथ ही आज जा जा रहे हैं मैं उनसे मुलाकात कराता हूँ अबर्टलाप कर अगे बढ़ाएंगे सबसे पहले हर्पी सिंग सैनी भारती जी स्वागत है मेरे पेज़ पर आपका जाहीं जाहीं जा बारता है दिखते रही है अपनी बात वखते रही है हरपी जी कैसा रिस्पोंस आ रहा है करजा मुक्तीअभियान का पूरे देश से सर अगर मैं रिस्पोंस के बात करूं तो बहुत जबर्दस रिस्पोंस हो रहा है और रेगुलर बढ़ता जा रहा है यह multiple effect जिसे compounding कहते हैं दुनिया का साथवा जूबा so compounding effect आ रहा है बहुत जो लोग है वो आगे से आगे लोगों को जिस हद तक जोड रहे है एक्सपेक्टेड नहीं था उससे ज्यादा बहुत ज्यादा response है अभी केंदर की बात करें तो दिल्ली में कितने कोई इंदर खुल गया हूं गई है दिल्ली में फिगर अप्रॉक्सिमेटली डाइसो के लगबग पहुँच गई है बहुत बढ़ी है वेरी गूट जी तो और पंजाब में भी इतना ही होगा डाइसो से जादे हूंगे पंजा जेना चाहेंगे हरियाना वालों को के आज तीन लोकेशन पर आप भी रहेंगे जी जी क्या संदेश देना चाहेंगे सर मैं तो संदेश के अपना एक्सपीरियंस से शेयर करना चाहूंगा जैसे हमने पंजाब में किया जैसे नागपुर में देखा एक साधरन विक्ति के साथ भी हजारों लोग जुड़ रहे हैं कि एक करजा मुक्ति अभियान के अंदर क्योंकि लोगों के समस्यां इतनी जाद हैं और आप जो खुद जब जुड़ते हैं खुद जुड़ने के लावा आप किसे दूसरे विक्ति के भला कर सकते हैं किसी दूसरे विक्ति को इस अभियान के बारे में जानकारी में जरूर दिजिए कि कोई से आगे नहीं आ रहा है तो ऐसे समय के अंदर जो लोग इस वीडियो को सुन रहे हैं ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करें ताकि उनको इसके बारे में पता लग सके और वो उनकी कुछ मदद कर से बहुत बढ़ा है कितने में निकल आओ घर से आज में तो निकल लिए था पाँच बजे बहुत बढ़े है रेगोट करना और केबारे में बात करना उनमें बहुत अंतर होता है आप देख लीजे करांटी कारियों को लाइव अपने सामने ऐसे लोग ही संगश्च करते हैं जो एक हैँपना आराम छोडते हैं चैन छोडते हैं और अपने लिम यह रहरे ह60 जैव यह जैए रजा रेगुलर में का यहां कम हो जाएगा लेकिन जैसे ही थोड़ा सा कम होता है रिस्पांस आना फिर एक डम से लगातार कॉल साने लग जाती है पता नहीं ऐसा क्या हो रहा है मुझे पहले लगता था कुछ कुछ लोग होंगे हजार दो हजार पास जार दास जार लोग होंगे लिकिन लोग लाखों में हैं और यह बहुत बड़ी समस्या है लोग इस से पीछा छोडाना चाते हैं लेकिन छोडा नहीं पा रहे हैं क्योंकि उन्हें रास्ता नहीं मिल रहा है बीस तरीके कौन-कौन से हैं जो आपको कर्जे से निकाल सकते हैं बहुत बड़ी हैं आप सभी को सीखने की जरुवत है हमेशा काम आएगी आपके बच्चों के भी काम आएगी पूरे इंडिया में कितने केंदर हैं हमारे चारह जार सोग पर हैं केंदर ज़्यादा ही हो गया पाँच हजार के लगबाग करजा मुक्ति के इंदर खुल चुके हैं लोग काम कर रहे हैं और एक एक वैक्टी के साथ सो नहीं सर्थ हजार अजार लोग जुड़ रहे हैं बहुत बढ़ी हैं बहुत-बहुत स्वागत हैं आपका मुकेश रुई भारते जी हर्याना के प्रद परिवार की जिम्मेवारी भी एक financially freedom नहीं है, वो भी कहिने कहीं करजे में हैं, क्योंकि परिवार को संभालना मुश्किल हो रहा है, अपने आपको संभालना मुश्किल हो रहा है, परिवार की जिम्मेवारी हैं, उनमें तो बहुत दिक्कत आ रही है आज की देट में, और सब से मैं एक ही बात कहूंगा कि परिशान नहीं होना है हम सब आपके साथ हैं और बात करें करजा मुक्ती करजा मुक्त होगा आपका पूरा देश का हरेक नागरिक का होगा बस विश्वास रखिए गुरुजी पे जो ये मुहीम उठाई है साथ दीजिए अपनी बात को रखिए परिशान होने की जूर तो नहीं है फैमिली के साथ मैंने पहले भी बोला था जो सर बताते है उन वीडियो को या जो ट्रेनिंग दी जाती है उसको आप परिवार के साथ सुनिए हो सकता है किसी एक का आइडिया पूरे परिवार को या पूरे देश को आपके लिए तो मैं निकला था जड़े चार बजे सच बताता हूं आज मुझे मतलब दुख भी होता है और खुशी भी होते हैं और हमारे साथ दुनिया है आज और हम उन दुनिया के साथ है जो आज परिशान है कि सुबह पहले अलारम से उठना पड़ता था आज अलारम की जूरत नहीं है पहले